Hello viewers, welcome back to my channel. आज हम exercise 2.4 का question number 7 कर रहे हैं। question number 7 में हमें दिया हुआ है, हसन स्कूल वर्दी बनाने के लिए दो प्रकार का कपड़ा खरीदता है। ठीक है, एक पैंट का और एक शर्ट का, जैसे कि हर स्कूल में होता है अलग अलग। इसमें कमीज़ के कपड़े का भाव पचास रुपये प्रति मीटर है, मतलब जिसमें से कमीज़ बनेगी वो पचास रुपये प्रति मीटर है, तथा पतलून के कपड़े का भाव नब्बे रुपये मीटर है। जिस कपड़े में से पैंट बनेगी उसका भाव है नब्बे रुपये मीटर। ठीक है, वह कमीज़ के प्रत्येक तीन मीटर कपड़े के लिए चार प्रत्येक तीन मीटर कपड़े के लिए पतलून का दो मीटर कपड़ा खरीदता है। देखो, अगर आपको कंफ्यूजन होती है तो मैं आपको एक सिंपल सी चीज़ बना के बता देती हूँ। मान लो ये कोई स्कूल का स्टूडेंट है, ठीक है, तो शर्ट पहनते हैं और पैंट पहनते हैं। ठीक है, यहाँ पर जो कपड़े का भाव है, शर्ट का है पचास रुपये मीटर और पैंट का है नब्बे रुपये मीटर। ठीक है, पैंट का महंगा आता है। फिर जो हसन है वह कमीज़ के प्रत्येक तीन मीटर कपड़े के लिए पतलून का दो मीटर कपड़ा खरीदता है। ठीक है, कमीज़ के का जो कपड़ा है उसको ख़रीदता है दो मीटर, तो पैंट का ख़रीदता है, कमीज़ का ख़रीदता है तीन मीटर, पैंट का ख़रीदता है दो मीटर। मतलब कमीज़ तीन मीटर में रेडी होगी और पैंट दो मीटर में रेडी होगी। वह इस कपड़े को क्रमशः बारह परसेंट तथा दस परसेंट लाभ पर बेचकर छत्तीस हज़ार छः सौ रुपये प्राप्त करता है। उसने पतलूनों के लिए कितना कपड़ा खरीदा ये हमें बताना है। ये क्वेश्चन काफ़ी बड़ा है और बच्चों को काफ़ी कंफ्यूज करता है। तो पहले तो आ, आप इतना समझ गए कि कमीज़ जो है वो पचास रुपये मीटर है और पतलून पैंट है नब्बे रुपये मीटर। फिर अगर एक जोड़ी हमें ड्रेस सिलनी है तो तीन मीटर लेते हैं कमीज़ का और दो मीटर लेते हैं पैंट का, मतलब टोटल एक ड्रेस के लिए लेते हैं पाँच मीटर कपड़ा। अब उसने इसको ख़रीद कर बारह परसेंट तथा दस परसेंट लाभ पे बेचा है, मतलब कमीज़ें उसे बारह परसेंट लाभ बचा है और जो उसने पैंट बेची है उस पर उसे दस परसेंट लाभ बचा है, मतलब उसने दस परसेंट ज़्यादा करके बेचा है। और उसे जितना भी धन प्राप्त हुआ है, पैसे प्राप्त हुए हैं, वो हैं छत्तीस हज़ार छः सौ रुपये। तो उसने पतलूनों के लिए कितना कपड़ा ख़रीदा वो हमें बताना है। तो हम स्टार्ट करते हैं इसका solution. देखो, क्वेश्चन में हमें जो भी दिया हो, होता है वही हमारा हिंट होता है। तो सबसे पहले तो हम अनुपात को x मान लेंगे। यहाँ पर लिख लेंगे माना कि अनुपात x है।
अनुपात इज़ इक्वल टू एक्स। अब यहाँ पर अनुपात दिया हुआ है कि तीन मीटर कपड़े के लिए दो मीटर पतलून का कपड़ा लेता है। तीन अनुपात दो दिया हुआ है ना, कपड़े का अनुपात ये है कि पहला तीन मीटर होगा तो दूसरा दो मीटर, कमीज़ तीन मीटर होगी तो पतलून दो मीटर। तो इसलिए हम कमीज़ का कपड़ा यहाँ पर लिख लेंगे ऐसे, कमीज़ का कपड़ा, कपड़े का अनुपात या फिर इज़ इक्वल टू तीन था ना, तीन मीटर लेते हैं कमीज़ का कपड़ा और अनुपात को हमने x माना है तो x, तो तीन एक्स हो गया। और वैसे ही हम यहाँ पर लिख लेंगे पतलून के कपड़े का अनुपात। पतलून का कपड़ा दो मीटर खरीदता है और अनुपात को हमने x माना है तो x, तो ये हो जाएगा दो एक्स। इसके बाद हम मूल्य निकालेंगे। पहले हम लिखेंगे कमीज़ का मूल्य, मतलब एक मीटर का ही मूल्य निकालना है हमें। तो कमीज़ के कपड़े का अनुपात है तीन एक्स, तो तीन एक्स। और एक मीटर कपड़ा कितने रुपए का है? मैंने बताया था एक मीटर कपड़ा कमीज़ का पचास रुपये का है, तो पचास से गुणा करेंगे, पचास दिया पचास दिया एक सौ पचास और x है तो x भी एक सौ पचास एक्स। तो ये तो कमीज़ का मूल्य हो गया। इसके बाद हम पतलून का मूल्य निकालेंगे। यहाँ पर लिखेंगे पतलून का मूल्य इज़ इक्वल टू, तो पतलून का जो कपड़ा था वो दो एक्स है और उसका पतलून का मूल्य कितना है नब्बे रुपये मीटर, तो दो को नब्बे से गुणा करेंगे तो मतलब एक सौ अस्सी एक्स। अब ये हमारा कमीज़ का मूल्य निकल गया है और ये हमारा पतलून का मूल्य निकल गया है कि इतने रुपए की उसने कमीज़ें खरीदी हैं, इतने रुपए की उसने पतलून खरीदी हैं। एक्स इसलिए लगा हुआ है क्योंकि हमें नहीं पता कि कितना ख़रीदा है। अब हमें निकालना है, ये तो उसका ख़रीदने वाला मूल्य था, क्रय मूल्य, कि इतने का उसने ख़रीदा है। इसमें दो तरीके की बात हो रही है, एक तो ख़रीदने की बात हो रही है क्रय मूल्य, और दूसरा बेचने की भी बात हो रही है विक्रय मूल्य। क्योंकि देखो यहाँ क्वेश्चन में क्या कहा गया है, बारह परसेंट तथा दस परसेंट लाभ पर बेचकर छत्तीस हज़ार छः सौ रुपये प्राप्त करता है। पहले तो वो कपड़े को ख़रीदता है, फिर ड्रेस बनाता है, फिर उसको बेचता है, या ड्रेस नहीं भी बनाता लेकिन वो उसको बेचता है। तो यहाँ दो तरीके से बात हो रही है, एक क्रय मूल्य की, एक विक्रय मूल्य की। क्रय मूल्य वो होता है जो हम खरीदते हैं, विक्रय मूल्य मतलब जो हमने बेच दिया। तो अभी फ़िलहाल हमने ये क्रय मूल्य की बात करी है, अभी बात यहाँ तक है कि उसने कितना खरीदा। अब हम निकालेंगे विक्रय मूल्य, तो यहाँ पर लिखेंगे कमीज़ का विक्रय मूल्य कि कितने का बेचा। तो देखो विक्रय मूल्य कैसे निकालेंगे। देखो अगर आपने कोई चॉकलेट है दस रुपये की खरीदी और मैं कहूँगी दो रुपये के लाभ पे आपने उसे बेच दी, तो आपने कितने रुपए की बेची, दस रुपये की तो खरीदी थी और दो रुपये का लाभ भी कमाया, तो इसमें दो रुपये भी प्लस करके बताऊँगी कि आपने बारह रुपये की वो बेच दी, तभी तो दो रुपये लाभ कमाया। तो आपने क्या किया, जितने की खरीदी और जितना लाभ हुआ दोनों को प्लस किया ना। वैसे ही हम यहाँ पे कमीज़ का विक्रय मूल्य निकालेंगे। कमीज़ का विक्रय मूल्य कैसे निकालेंगे, जो उसका क्रय मूल्य था यहाँ पर लिखेंगे क्रय मूल्य और प्लस जो उसने लाभ कमाया है, ठीक है, मतलब 150 एक्स का 12%, क्योंकि उसने 12% लाभ कमाया है ना, इसका 12% लाभ कमाया तो मतलब 150 का 12%, ठीक है, जितना का उसने ख़रीदा वो और 12% जो उसने लाभ कमाया है। तो हम यहाँ पर लिख देंगे 150 एक्स, क्योंकि 150 एक्स का तो उसने ख़रीदा ही है, प्लस 12% का कैसे निकालेंगे 150 का, 150 गुणा बारह बट्टे सौ, ठीक है, परसेंट ऐसे निकालते हैं। जैसे 150 का 12% निकालना है तो बारह बट्टे सौ, अगर आपको 10% निकालते तो गुणा करके दस बट्टे सौ, अगर आपको तेरह परसेंट निकालना था तो तेरह बट्टे सौ गुणा करके, ठीक है, ऐसे निकाल सकते थे आप। तो अभी हम इसको सॉल्व करते हैं, ये तो ऐसे ही रहेगा 150 एक्स और प्लस ये एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल, दो छः बारह, यहाँ दो पंजे दस, मतलब यहाँ से क्या बचा पाँच, ये पाँच एकम पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तो यहाँ से क्या बचा, यहाँ से ऊपर से तीन बचा और छः बचा, तीन गुना छः, ये तीन और ये, ठीक है, और नीचे से एक बचा, तो नीचे एक लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ ये बचा। तो ये हो गया एक सौ पचास एक्स प्लस छः तिया अट्ठारह एक्स था, ठीक है, ये तीन एक्स, तो यहाँ पर भी एक्स आएगा। अभी एक सौ पचास और अट्ठारह कितने हो गए, एक सौ साठ, तो ये हो जाएंगे एक सौ अड़सठ, एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ अड़सठ, ठीक है, वन सिक्सटी एट एक्स। ये कमीज़ का विक्रय मूल्य निकल आया। अभी अभी उसकी वैल्यू नहीं निकली है एक्स की। ऐसे ही हम पतलून का भी विक्रय मूल्य निकाल लेंगे और यहाँ पर लिखेंगे पतलून का विक्रय मूल्य, तो वो भी ऐसे ही होगा कि जितने की पतलून खरीदी एक सौ अस्सी एक्स की खरीदी और प्लस एक सौ अस्सी एक्स का ही दस परसेंट, क्योंकि पतलून पे उसने दस परसेंट का लाभ कमाया था। तो यहाँ पर लिख देंगे एक सौ अस्सी एक्स और प्लस एक सौ अस्सी का दस परसेंट कैसे निकालेंगे, एक सौ अस्सी गुणा दस बट्टे सौ। अभी मैंने बताया था ना, जितनी भी परसेंट निकालना है गुणा करके बट्टे में सौ लगा दो तो परसेंटेज निकल जाती है। अब यहाँ पे भी नीचे वाले ज़ीरो से ऊपर वाला ज़ीरो कैंसिल, और ये यहाँ तो अब सिर्फ एक बचा, दो पंजे दस, और यहाँ पे भी दो नीम अट्ठारह ज़ीरो नब्बे, फिर से कैंसिल हो जाएगा पाँच एकम पाँच, और यहाँ पे पाँच एकम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस। तो यहाँ पर आया एक सौ अस्सी एक्स प्लस यहाँ पर आया ये अट्ठारह और गुणा यहाँ से एक, और नीचे तो कुछ बचा ही नहीं है, एक बचा है तो बट्टे में एक लगाने की ज़रूरत नहीं होती। एक सौ अस्सी एक्स प्लस अट्ठारह एकम अट्ठारह और एक्स भी यहाँ साथ में, यहाँ एक्स भी लगाना है, ठीक है। तो एक सौ अस्सी और अट्ठारह कितने हो गए, एक सौ नब्बे, एक सौ अट्ठासी और नहीं वन नाइन्टी एट, तो ये हो जाएंगे वन नाइन्टी एट एक्स। अब ये हमारा पतलून का विक्रय मूल्य निकल गया है। अब हम बनाएंगे प्रश्न अनुसार समीकरण। यहाँ पर लिखेंगे प्रश्न अनुसार समीकरण। देखो यहाँ पर प्रश्न में हमें क्या बोला गया है कि वो बारह परसेंट बारह परसेंट लाभ और दस परसेंट लाभ कमाता है, ठीक है। जब वो दोनों को बेच देता है तो दोनों को बेचकर वो छत्तीस हज़ार छः सौ रुपये कमाता है। तो बस यही हमें ये करना है। हमें क्या करना है कि जो कमीज़ का विक्रय मूल्य है वो और प्लस जो पतलून का विक्रय मूल्य है वो दोनों को प्लस कर देंगे और उसके रेट लिख देंगे, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, कमीज़ का मूल्य मतलब वन सिक्सटी एट एक्स और पतलून का मूल्य मतलब वन नाइन्टी एट एक्स, दोनों को प्लस करेंगे और कितने हज़ार के बेचे हैं उसने, छत्तीस हज़ार छः सौ साठ इक्वल ये लिख देंगे। अब दोनों को अगर हम प्लस करेंगे तो दोनों को प्लस करके आएगा three sixty six x is equal to हो जाएगा छत्तीस six six zero, x is equal to हो जाएगा छत्तीस सिक्स सिक्स ज़ीरो अपॉन में थ्री सिक्स सिक्स, क्योंकि एक्स के साथ गुणा में है ना, इक्वल के इधर लाएंगे तो डिवाइड में हो जाएगा। अब इतनी बड़ी संख्या है इसको ना ऐसे डिवाइड कर लो, वैसे तो ये ऐसे कट जाएगा थ्री सिक्स सिक्स और ये वन ज़ा थ्री सिक्स सिक्स, ठीक है। और ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट लगाएंगे, ये वापस से वही बन जाएगा तो ये वन ज़ा में जाएगा। देखो थ्री अगर नहीं आ रहा तो ऐसे कर लो, थ्री सिक्स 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 ज़ीरो और ये थ्री सिक्स सिक्स, एक बार में जाएगा थ्री वन ज़ा थ्री सिक्स सिक्स, ठीक है। माइनस करेंगे ज़ीरो बचा ज़ीरो बचा ज़ीरो बचा, ठीक है। ऊपर से उतारा कितना सिक्स, ठीक है, ना जाने की ज़ीरो, फिर से ऊपर से उतारा ज़ीरो, फिर से ना जाने की ज़ीरो।
अब पॉइंट लगाएंगे और ऊपर से उतारा ज़ीरो, क्योंकि अभी तक तो ये संख्या छोटी ही हो रही है ना। अब करेंगे थ्री सिक्स सिक्स वन ज़ा थ्री सिक्स सिक्स, क्योंकि टू ज़ा करेंगे तो छः सौ से ज़्यादा हो जाएगा। बस एक पॉइंट तक निकालना काफ़ी है। तो आ गया ना ये x is equal to hundred point one. अब हमारी x की वैल्यू निकल आई है। अब पता चल जाएगा कि हसन कमीज़ों का कपड़ा कितना ख़रीदेगा। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं हसन कमीज़ों का कपड़ा खरीदेगा इज़ इक्वल टू कितना था, तीन एक्स था ना, जो हमने स्टार्टिंग में माना था कि उसने कितना कपड़ा ख़रीदा जिसका अनुपात तीन दिया हुआ था, तो तीन एक्स था, तीन गुणा एक्स की जगह एक्स की वैल्यू रखेंगे। एक्स की वैल्यू कितनी आई है, hundred point one, point one रहने दो, सिर्फ हंड्रेड भी लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ मीटर की बात हो रही है ना, तो पॉइंट पॉइंट लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये हो जाएगा तीन सौ मीटर, और हम लगभग ज़रूर लिख देंगे यहाँ पे क्योंकि पॉइंट वन भी आ रहा था ना इसलिए। और फिर ऐसे यहाँ पर लिखेंगे हसन पतलून, पतलून का कपड़ा खरीदेगा। पतलून का कपड़ा कितना था, दो एक्स, तो यहाँ पर हम कर देंगे दो गुणा एक्स की वैल्यू कितनी आई है, हंड्रेड, तो ये हो जाएगा दो सौ मीटर। और यहाँ पर भी लिख देंगे लगभग। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा, और अगर क्वेश्चन समझ में आया है और इसी टाइप के क्वेश्चंस के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.